Next concept जो हमारा है वो है properties of binomial coefficients. Properties of binomial coefficients, this is our next uh, topic. इसमें सबसे पहले दो प्रॉपर्टीज मैं आपको बता रहा हूं। Sum of binomial coefficients is two power n। ध्यान रखना C R equals to N C R। मैं ऊपर एन नहीं लगा रहा हूं तो इट इज अंडरस्टूड के ऊपर एन है। सेकंड, एन सी जीरो प्लस, मैं ऊपर एन नहीं लगाऊंगा, ठीक है, ऊपर एन नहीं लगाऊंगा। तो sum of odd binomial coefficients equals to sum of even binomial coefficients equals to 2 power n minus 1। Obvious सी बात है कि ये sum of all odd as well as even binomial coefficients लिखा हुआ है। हमें किसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है, हमें किसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है, हमें सिर्फ सम, हमें सिर्फ इवन या फिर सिर्फ ऑड बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स की वैल्यू का सम कैलकुलेट करना है। तो अगर ये दोनों बराबर हैं और दोनों का सम टू पावर एन है तो किसी एक का सम तो two power n minus one होगा ही ना, ठीक है। हाउ बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स की जितनी भी प्रॉपर्टी होंगी वो इस एक्सपेंशन की हेल्प से हम प्रूव कर सकते हैं। कैसे? इसे अगर एक्सपेंड करें तो हमारे पास ये आएगा C zero, C one x power n, C two x power it is x, it is x square, C three x cube and so on up to n terms, ठीक है। Put x equals to one, इसे नाम दिया मैंने स्टार का। Put x equals to one in star. Star में अगर हम x equals to one put कर दें तो हमारे पास ये आएगा two power n equals to C zero plus C one plus C two plus C three and so on. तो दिस इज फर्स्ट रिजल्ट। और ऐसे ही put x equals to minus one in star. Star में अगर हम माइनस वन पुट करें तो हमारे पास ये ज़ीरो आएगा, C zero minus C one plus C two minus C three plus C four and so on. तो इसे आप ध्यान से देखें, ये लिखा हुआ है C one plus C three plus C five and so on equals to C one plus C zero plus C two plus C four and so on. तो दिस इज द सिचुएशन। तो ये प्रूव हो गया कि sum of even coefficients equals to sum of odd coefficients. ठीक है, कॉपी किया आप लोगों ने। Next, C zero C N, C one C N minus one, C two C N minus two and so on, C N minus one, C one, C and C zero is two N C N and also equals to C zero square, C one square, C two square and so on, C N square. Line ये टेढ़ी हो गई है, लगाएंगे ही नहीं आप, तो ये समझो। ठीक है, इसे प्रूव करना है। इसे प्रूव करने के मैं दो मेथड आपको बता रहा हूँ। ठीक है, इसे प्रूव करने के मैं दो मेथड आपको बता रहा हूँ। एक मेथड इंस्पायर्ड है वेंडर मोंडे कॉन्व्यूलेशन से। ठीक है, एक मेथड इंस्पायर्ड है वेंडर मोंडे कॉन्व्यूलेशन से। वो क्या है, उसकी खासियत क्या है, आप बेस देखें सी का, दोनों सी के दोनों बेसिस का सम यदि फिक्स हो, यहाँ देखो zero plus n n, one plus n minus one n, two plus n minus one n, n minus one plus one n, n plus zero n, यहाँ ये लग सकता है, लेकिन यहाँ अगर इसे लगाना है सी ज़ीरो स्क्वायर को तो C zero into C N लिखना होगा, सी वन स्क्वायर को C one into C N minus one लिखना होगा, C two into C N minus two लिखना होगा।
तो ये अपने को लिखना होगा। तो आप ध्यान रखना, ये वैंडरमोंडे कॉन्वोल्यूशन वाला जो कॉन्सेप्ट मैं लगाने वाला हूँ, this is only valid when sum of subscripts is, मतलब ये तभी डायरेक्ट लगेगा when sum of subscripts is constant. जैसे यहाँ पर हर जगह सम ऑफ सबस्क्रिप्ट्स जो है वो एन के इक्वल है, तो यहाँ ये लग सकता है। लगेगा कैसे, चेक करें क्या? चलो ठीक है, मैं ये कह रहा हूँ कि let we have two n students in a class, out of which n boys and n girls. We have to select, we have to select, we have to select n students for a competition या कुछ भी anything, ठीक है। N students हमें इन में से कैलकुलेट, सेलेक्ट करने हैं। तो इसके दो तरीके हैं। एक स्टूडेंट मतलब दो स्टूडेंट्स को मान लो ये प्रॉब्लम दी गई, तो एक स्टूडेंट ने कहा कि सर हम केस लेंगे। कैसे केस लेंगे? जीरो बॉय एंड गर्ल्स, या फिर one boy and minus one girls, या फिर two boys and minus two boys. ऐसे उसने सॉल्व किया तो कोई भी केस उसने, कोई भी केस उसने लीव नहीं किया, कोई भी केस उसने नहीं छोड़ा, ठीक है, कोई भी केस उसने मिस नहीं किया, तो उसके पास ये एक्सप्रेशन बनेगा। पर दूसरा स्टूडेंट कहता है सर कंडीशन कोई है नहीं, ठीक है, कंडीशन कोई है नहीं तो हम सीधा क्यों ना ऐसा कर दें कि number of students, total number of students यानी कि टू एन में से एन स्टूडेंट्स कैलकुलेट सिलेक्ट कर लो, हो गया। तो अगर आप ये <clears throat> कैलकुलेट करना चाहते हो, यानी कि इसका मैं मतलब बता दूं, ये लिखा हुआ है C zero into C zero, C one into C one, C two into C two, C N into C N. अगर ऐसा कुछ आपको ऐसा ऐसी कुछ कोई सीरीज आपके पास है जिसमें सबस्क्रिप्ट्स का डिफरेंस सेम है, तो in this situation we are capable to convert this into sum of subscripts is constant. कैसे? सी जीरो की जगह सी एन, सी वन की जगह C N minus one and so on. तो इसे भी प्रूव किया जा सकता है, बस पहले इसे इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, then apply Vandermonde convolution. मैं इसे ये भी बोलूँगा बॉय गर्ल प्रॉब्लम या फिर लड़का लड़की मेथड।
कहीं ये पता नहीं दिमाग में रहे कि ना रहे, तो जब मैं बोलूँ लड़का लड़की मेथड आप समझ जाना कि ये तो वही कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब देखो इसी को सॉल्व करने का एक दूसरा मेथड भी है, ठीक है, इसी को सॉल्व करने का एक दूसरा मेथड भी है। देखो आ, उससे आप कुछ भी सॉल्व कर सकते हो, डायरेक्ट ये भी सॉल्व कर सकते हो, डायरेक्ट ये भी सॉल्व कर सकते हो। एक काम करते हैं, जो दूसरा मेथड मैं बता रहा हूँ उसका नाम है कोफिशिएंट मेथड। उस मेथड से डायरेक्ट ये वाला रिजल्ट लेकर आते हैं। ऑब्वियस सी बात है कि C zero square C one square ये तभी क्रिएट हुआ होगा जब इस टाइप की दो सीरीज मल्टीप्लाई हुई होंगी, C zero C one x C two x square C three x cube C n minus one x power n minus one C n x power n, ठीक है। इसके बाद ये अपने पास आ गई सिचुएशन। अब देखो ये बात बिल्कुल क्लियर है कि सी ज़ीरो स्क्वायर तभी क्रिएट हुआ होगा जब एक और एक्सपेंशन मल्टीप्लाई हुई होगी, पर अगर हम एक और एक्सपेंशन मल्टीप्लाई करें तो C zero square C zero C one C zero C two खूब सारी टर्म्स आई होंगी। अब उनमें से कोई एक टर्म ये भी रहेगी। अब अपने को क्या दिमाग लगाना है, <clears throat> हमें कुछ ऐसा सोचना है, हमें एक ऐसी, अब हमें कुछ ऐसा करना है कि सी ज़ीरो स्क्वायर क्रिएट हो, लेकिन C zero C zero square create होने, यहाँ पर आ, मैंने क्या कहा था कि ये अपने पास आ गया, हमें सी ज़ीरो स्क्वायर चाहिए, ठीक है। सी ज़ीरो स्क्वायर क्रिएट करना है तो कुछ ऐसा लिखो जिससे मतलब C zero into C zero, C zero into C zero करने पर जो x की पावर आए वही same power C one into C one करने पर भी आए, वही same power C two into C two करने पर भी आए, वही same power C three into C three करने पर भी आए। क्या कहा मैंने, कुछ ऐसा लिखो कि C zero into C zero इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करने पर, मतलब यहाँ पर भी जो भी मैं लिखूँगा उससे सी ज़ीरो वाली टर्म से मल्टीप्लाई करने के बाद जो x की पावर आए वही सेम पावर सी वन को सी वन वाली टर्म से मल्टीप्लाई करने के बाद आए। तो ऑब्वियसली अगर यहाँ x की पावर इंक्रीज हो रही है तो यहाँ x की पावर डिक्रीज होगी, डिक्रीज हो गई यानी कि हमें ये वाली एक्सपेंशन लिखनी होगी, C zero x power n, C one x power n minus one, C two x power n minus two, C three x power n minus three and so on. यहाँ पर आ जाएगा C n minus one x and C n. अब देखो this is one, this is two. One and two को मैंने किया मल्टीप्लाई, तो मेरे पास जो आया वो आया one plus x whole power two n, और यहाँ पर ये बड़ी सी ब्रैकेट इंटू ये। अब जब हम आ, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हमारे पास जो आने वाली हैं वो आने वाली हैं टू एन प्लस वन। ठीक है, दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे और आ, मतलब सेम पावर वाली टर्म्स जब साथ रखेंगे। लेकिन हमारी रिक्वायरमेंट है c zero into c zero, हमारी रिक्वायरमेंट है c one into c one. अब देखो c zero into c zero में एक्स की पावर क्या आ रही है, n. C one into c one में एक्स की पावर क्या आ रही है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, x power one, x power n minus one, दोनों का sum n. C two into c two में एक्स की पावर क्या आ रही है, x square, x power n minus one, two, यानी कि फिर दोबारा एन। बोलो सही है। मतलब ये हुआ कि compare coefficient of x power n both sides. क्यों? क्योंकि हमारी जो रिक्वायर्ड टर्म है c zero square, c one square, c two square, उन सभी में x की पावर n ही आ रही है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे x पावर n वाली कौन सी टर्म है, x की पोजीशन b वाली पोजीशन है, और जो b वाली पोजीशन होती है उसकी जो पावर होती है वही सबस्क्रिप्ट में लिखा जाता है। और यहाँ पर x पावर n वाली कौन सी टर्म आ रही है, आप देखो ये इंटू ये होगा, x पावर n वाली टर्म c ज़ीरो को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तभी x पावर n आएगा, c ज़ीरो को और किसी से मल्टीप्लाई कर लो xn नहीं आएगा। सिमिलरली c वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तभी x पावर n आएगा, बाकी इसे किसी भी टर्म से मल्टीप्लाई कर लो x पावर n नहीं आएगा। तो c zero, c one, c two and so on x power n. Now this is equals to this and this is what we have to prove. This method is called coefficient method. General method यही है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ज़रूर है, लेकिन जनरल मेथड यही मेथड है। ये मेथड आपको, ये मेथड भी आपको आना चाहिए, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टीज़ आप याद रखना, सी ज़ीरो सी एन। हाँ, अगर आप चाहते हो कि इस मेथड से डायरेक्ट ये आए तो उस केस में हमें क्या करना होगा, <clears throat> उस केस में हमें दोबारा यही सीरीज लिखनी होगी, ठीक है। फिर पूरा पूरा एक्सप्रेशन उल्टा कर लिखना होगा, c n x power n, c n minus one, x power n minus one, और फिर मल्टीप्लाई करना होगा। तो हर चीज़ पॉसिबल है इस मेथड से, and this method is general method as compare to लड़का लड़की मेथड। ओके, अगली जो आइडेंटिटी है वो है C R C zero, okay, वो आइडेंटिटी है सी जीरो सी आर। नेक्स्ट है C zero C R plus C one C R plus one. तो अपने पास टोटल आखिरी जो टर्म होगी वो क्या आएगी, C N. C N terms आई है ना, आर एन, यानी कि टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, एन माइनस आर। तो ये क्या आना चाहिए, यहाँ दोनों का सम डिफरेंस जो है वो आर है, तो यहाँ तक जाएगा ये C zero C R C one C R plus one. तो ये अपने पास इसकी जो वैल्यू होगी वो आएगी two N C N minus R या फिर two N C N plus R, इनमें से एक वैल्यू इसकी होगी। अब देखो <clears throat> मैंने कहा था हमेशा बेस पे नज़र डालो। जो यहाँ बेसिस, बेस का मतलब सब सबस्क्रिप्ट्स, जो यहाँ सबस्क्रिप्ट्स हम यूज़ कर रहे हैं उनका सम कांस्टेंट है या फिर डिफरेंस कांस्टेंट है, डिफरेंस कांस्टेंट है। और जो लड़का लड़की प्रॉब्लम है that will only valid if sum is constant. तो अगर सम डिफरेंस कांस्टेंट है सबस्क्रिप्ट्स का, तो क्या उन्हें सम कांस्टेंट में कन्वर्ट किया जा सकता है? यस, किया जा सकता है। कैसे? देखो <clears throat> सी जीरो को सी जीरो रहने दो, इसे लिखो n minus r plus C one n minus r minus one and so on. इसे हम लोगों ने चेंज नहीं किया, जीरो। अब मुझे बताओ what is sum, n minus r, what is sum, n minus r, what is sum, n minus r. तो ये दोनों भी सेम हैं। अब मैं इसे कैसे निपटूंगा, वांडरमोंडे कॉन्वोल्यूशन या फिर लड़का लड़की कॉन्सेप्ट यहाँ कैसे लगाया जाएगा। ऊपर n है, ऊपर n है, ऊपर n है, यानी कि टोटल कितने, टू एन स्टूडेंट्स, ठीक है, टोटल कितने, two n students, out of which n are boys, n are girls, ठीक है। हमें, हमें एक ग्रुप सिलेक्ट करना है कितने स्टूडेंट्स का, क्या सम आ रहा है, एन माइनस आर, यानी कि out of two n students we have to select n minus r. तो आंसर आ गया अपने पास, और यही हमें प्रूव भी करना था।
टू एन स्टूडेंट्स में से एन माइनस आर स्टूडेंट्स हमें सेलेक्ट करने हैं, आउट ऑफ विच, देखो या तो एक तरीका ये है zero boys n minus one girls, one boy n minus r minus one girls and so on. नहीं तो हम डायरेक्ट क्या करेंगे, direct two n C n minus r लिख देंगे। अब जनरलाइज तरीका जो लड़का लड़की कॉन्सेप्ट याद करने का है वो ये है कि जब हमारे पास इस टाइप का कुछ हो, समेशन आर फ्रॉम ज़ीरो टू, ठीक है, summation r from zero to n, इसे रहने दो क्योंकि समेशन के टर्म्स में अगर आप लिखोगे तो, या आप चाहते हैं समेशन के टर्म्स में लिखना, क्या आप चाहते हैं? ठीक है, समेशन के टर्म्स में इसे लिख देते हैं, summation C R and C n minus r, C zero से एन माइनस आर तक, इट इज सी एम, ठीक है, and n minus r minus m, where m is from zero to n minus r। देखो जब ज़ीरो होगा तो अपने पास आ गया, जब वन होगा तो अपने पास आ गया। This is equals to two n. करेंगे क्या हम, ऊपर एन।
देखो ये शानदार एक मेथड, एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। If eight C four plus two into eight C five plus eight C six is x C y, x y are natural numbers, then find value of x plus y, then find value of x plus y. ये सिचुएशन हमारे पास है। ओके, इसे सॉल्व करने के दो तरीके हैं ही अपने पास। पहला मेथड, अगर आप ग्रेजुअली देखें तो वन टू वन, यानी कि वन टू वन, कभी भी ऐसी ग्रेजुअल, अ, सीरीज आपको दिखे तो समझ जाओ कि ये बाइनोमियल कोफिशिएंट्स हो सकते हैं। तो क्या ये बाइनोमियल कोफिशिएंट्स हो सकते हैं? यस, हो सकते हैं। Two C zero eight C four plus two C one eight C five plus two C two eight C six. अब आपको देखना है कि सबस्क्रिप्ट्स का जो सम है, सबस्क्रिप्ट्स का जो सम है, क्या वो सबस्क्रिप्ट्स का जो सम है क्या वो कांस्टेंट है? नहीं, डिफरेंस कांस्टेंट है। तो आप इसे कन्वर्ट करो सम कांस्टेंट में, इसे two C two eight C four लिख सकते हो, इसे two C one eight C five लिख सकते हो, इसे two C zero eight C six लिख सकते हो। अब मुझे यहाँ पर बताओ कि क्या सम सेम है? यस। अब मैंने क्या कहा था कि जो सुपरस्क्रिप्ट्स होंगे उनका सम, सबस्क्रिप्ट्स होंगे उनका सम। तो हमारे पास <clears throat> टेन सी सिक्स आया। अब देखो टेन सी सिक्स लिख सकते हैं, टेन सी फोर लिख सकते हैं। मैंने कहा this is x C y, what is find maximum value of x C y. अब आप लोग गलती क्या करोगे, आप कहोगे सर टेन सी सिक्स से अपने को मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू इज सिक्सटीन और ए ऑप्शन भी सिक्सटीन होगी। तुम टिक करोगे और खट से डांस करते हुए बाहर आओगे कि मजा आ गया, सिक्स ही आंसर है, सिक्सटीन ही आंसर है। लेकिन ये गलत है। टेन सी फोर या टेन सी सिक्स, यहां से लग रहा है कि maximum value of x plus y is sixteen, लेकिन मैं तुम्हें बताता हूं क्या गलती है। टेन सी सिक्स को हम लिख सकते हैं टेन फैक्टोरियल, सीधा सी को ब्रेक करें आप, ten into nine into eight into seven, four into three into two, ठीक है, टू हंड्रेड टेन, इसकी वैल्यू टू हंड्रेड टेन आई। अब मुझे बताओ क्या टू हंड्रेड टेन को हम ये लिख दें? अब, अब कंपेयर करो एक्स सी वाई से। Now this is the maximum value of x C y, चार सौ उन्नीस। ऐसे ही एक्स माइनस वाई की मिनिमम वैल्यू आपसे पूछी जा सकती है, वो हमेशा ही ज़ीरो होगी, वो हमेशा ही ज़ीरो होगी। ये एक मेथड है।
दूसरा मेथड इसका ये है कि एट सी फोर, इसे आप लिखेंगे eight C five plus eight C five plus eight C six, सही है। जूता टोपी जूता प्रॉपर्टी, टोपी का नंबर बढ़ा दो जूता बड़ा पहना दो, टोपी का नंबर बढ़ा दो जूता बड़ा पहना दो, अगेन टोपी का नंबर बढ़ा दो जूता बड़ा पहना दो। नाउ प्रोसीड एज प्रीवियस, ठीक है। एक और क्वेश्चन आप लोगों को देने जा रहा हूं मैं। अगला क्वेश्चन ये है, if hundred C ten plus five into hundred C eleven plus ten into hundred C twelve plus ten into hundred C thirteen plus five into hundred C fourteen plus, ठीक है, hundred C ten, five into hundred C eleven, ten into hundred C twelve, ten into hundred C thirteen, five into hundred C fourteen and hundred C fifteen, ठीक है। इफ दिस इक्वल्स टू, मतलब फाइंड वैल्यू ऑफ दिस, ये अपने को कैलकुलेट करना है, फाइंड वैल्यू ऑफ दिस। अब देखो इसे हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ध्यान दें, हम्म, ध्यान देने के लिए शुक्रिया। कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, कोएफिशिएंट्स देखो, ये फाइव है, ये टेन है, ये टेन है, ये फाइव है, ये वन है, यानी कि कोएफिशिएंट्स इंक्रीज कर रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं, यानी कि समझ जाओ कि ये बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स ही हैं। तो इन्हें हम कैसे लिख सकते हैं, ये तो पता चल गया कि लड़का लड़की प्रॉब्लम चलेगी। अब इसके सबस्क्रिप्ट्स, इसके जूते का नंबर बढ़ रहा है, तो आप ऐसे लिखें बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स कि जूते का नंबर घटे। ये क्लियर है, ये फाइव सी वन है, पर फाइव सी वन को फाइव सी फोर लिख सकते हैं, तो इसे मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ one five C five, hundred C ten, five five C four, five five C four, hundred C eleven, ten five C three, hundred C twelve, ten five C two, hundred C thirteen, फिर five C one, hundred C fourteen and last five C zero, hundred C fifteen. तो दिस इज द सिचुएशन। अब बताओ लड़का लड़की प्रॉब्लम चलेगी, उसके लिए जूते का सम, जूतों का सम सेम होना चाहिए, है क्या? तो वंडर मोंडे कॉन्वोल्यूशन क्या कहता है? टोपी के नंबरों का सम सी जूते के नंबरों का सम, यानी कि इट इज एक सौ पाँच C fifteen, it is also एक सौ पाँच सी कितना आएगा? आह नाइन्टी। ठीक है, तो क्वेश्चन शानदार है। इसके बाद हम शुरू करेंगे और टाइप्स। नेक्स्ट टाइप है, नेक्स्ट क्वेश्चन है find value of C zero square minus C one square plus C two square minus C three square so on plus minus one power n C n square. What is value of this? We have to find value of this. ये बात मैं क्लियर कर चुका हूँ आप लोगों को कि coefficient method is more general and by using coefficient method we can simplify each question of this type, जिसमें बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स की डिग्री एक से ज़्यादा हो, इनफैक्ट दो हो। ठीक है, <clears throat> अब यहाँ ऑल्टरनेट है, स्टार्ट तो हम वहीं से करेंगे। One plus x power n C zero plus C one x plus C two x square plus C three x cube so on, ये अपने पास <clears throat> आ गया। ठीक है, अब देखो हमें सी ज़ीरो स्क्वायर चाहिए, यानी कि हमें एक ऐसी सीरीज लिखनी पड़ेगी कि सी ज़ीरो वाली टर्म जब सी ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगी तो एक्स की जो पावर आए वो वही आए जो C one into C one से आए। तो एक बात बिल्कुल क्लियर है कि मुझे जो सीरीज़ लिखनी है वो ऐसे लिखनी है क्योंकि मुझे क्या चाहिए, C zero into C zero में एक्स की पावर वही आए जो C one into C one में आए, वही आए जो C two into C two में आए। यहाँ पर x की पावर लगातार इंक्रीज हो रही है, यानी कि मुझे ऐसी सीरीज़ लिखनी होगी जहाँ पर x की पावर लगातार डिक्रीज हो रही है। तो मुझे लिखना होगा x plus one whole power n, C zero x power n, ठीक है, C one x power n minus one, C two x power n minus two, C three x power n minus three. लेकिन क्योंकि मुझे यहाँ ऑल्टरनेट चाहिए, ऑल्टरनेट चाहिए तो आप इन दोनों में से किसी एक सीरीज़ को ऑल्टरनेट बनाओ और वो इजीली पॉसिबल है।
वो इजीली पॉसिबल है अगर वो इजीली पॉसिबल है अगर हम आ, बीच में माइनस का निशान लगा दें। क्या ये बात सही है? अब देखो <clears throat> ओ एक मैं तुम्हें सजेशन देना चाहूँगा कि जब भी आपको ऑल्टरनेट जब भी आपको ऑल्टरनेट करना हो तो बेटर ये है कि वन माइनस एक्स को ऑल्टरनेट करो, इससे बाद में गलती होने के चांस नहीं होंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि x प्लस वन को हम उल्टा सकते हैं, उल्टा सीधा लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन x माइनस वन वाले केस में हम x माइनस वन को वन माइनस एक्स नहीं लिख सकते। इस वजह से मैं ये सजेस्ट आपको करूँगा कि जब भी आपको ऑल्टरनेट चाहिए हो और आपके पास दो एक्सपेंशन हो, एक वन माइनस एक्स और एक x, दो एक्सपेंशन हो, एक वन से स्टार्ट हो रही हो, एक x से स्टार्ट हो रही हो, तो जो वन से स्टार्ट हो रही है उसमें नेगेटिव साइन लगाएं। अब मुझे बताओ, हमें c zero into c zero करना है। C zero into c zero करने पर x की पावर क्या आ रही है? N आ रही है, yes. C one into c one करने पर x की power, c two into c two करने पर x की power, c three into c three करने पर x की पावर बिल्कुल सही सेम पावर आ रही है। तो इसे माना इक्वेशन नंबर वन, इसे माना इक्वेशन नंबर टू। मैं वन एंड टू को मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। वन माइनस एक्स लिखूँ वो तो सही है, पर x प्लस वन को मैं वन माइनस प्लस एक्स भी लिख सकता हूँ। तो दोनों को मल्टीप्लाई करने पर a minus b, a plus b यानी कि one minus x square whole power n ही आएगा। यहाँ पर ये पूरा एक्सप्रेशन इनटू ये पूरा एक्सप्रेशन मैंने सिंबॉलिक फॉर्म में लिख दिया, मतलब हमारे दिमाग में ये रहे कि ये दोनों चीज़ें हैं यहाँ पर, पर हेल्प तो यहीं से लेनी है कि मल्टीप्लाई कैसे करना है। अब मुझे बताओ, जो रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन है, जो रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन है वो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर x की कौन सी पावर का कोफिशिएंट है? Clearly clearly it is coefficient of x power n। तो लेफ्ट हैंड साइड पे coefficient of x power n क्या होगा? लेफ्ट हैंड साइड पे, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड की एक्सपेंशन कैसे चलेगी, पहली टर्म एन सी जीरो, दूसरी टर्म में एक्स स्क्वायर, फिर एक्स फोर, ओड पावर कभी आएगी ही नहीं, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड जो होगा वो होगा n c n by two minus one power n by two x square power n by two equals to c zero square minus c one square c two square minus c three square and so on. तो ये अपने पास सिचुएशन आई। हम लोगों ने दोनों तरफ जब कंपेयर किया तो हमें पता चला सिर्फ x power n, दोनों तरफ कंपेयर पता चला कि सिर्फ x पावर n वाली टर्म ये होगी, राइट साइड में प्रोडक्ट के बाद x पावर n वाली टर्म ये होगी। उसके अलावा खूब सारी और टर्म्स भी आएंगी, लेकिन हमारा इंटरेस्ट सिर्फ इसमें है। अब देखो, क्या n C n by two हमेशा डिफाइंड है? आप कहोगे नहीं। मतलब ये तभी डिफाइंड है जब, ये तभी डिफाइंड है जब n इवन होगा। तो हमें यहाँ दो केस लेने होंगे। Case one, if n is even, this implies c0 square, c1 square, c2 square minus c3 square and so on. This implies this is equals to ncn, ncn by 2 and minus 1 power n by 2. Case 1. इसके बाद केस 2 की बात करते हैं। केस 2 की बात करते हैं, if n is odd. अब देखो, अगर n odd हुआ तो मुझे बताओ क्या n C n by two defined होगा? तो हम कहेंगे n by two is not an integer. मतलब ये हुआ कि जब कंपैरिजन होगा तो राइट हैंड साइड पे तो x पावर n वाली टर्म आएगी, पर लेफ्ट हैंड साइड पर कभी भी x पावर n वाली टर्म आएगी ही नहीं। क्यों? क्योंकि n odd है, n odd है। तो मैंने बोला ना कि लेफ्ट साइड की एक्सपेंशन में तो x की सिर्फ इवन पावर्स आ रही हैं। तो इस बात का क्या मतलब हुआ? इस बात का ये मतलब हुआ कि when we will compare coefficients in right hand side we will get coefficient this, but in left hand side we will not get any term having power n, because in left hand side all the terms are having power even. ठीक है, तो इसका ये मतलब हुआ कि जब n odd होगा तो इसकी वैल्यू जो होगी, इसकी जो वैल्यू होगी वो शून्य होगी, वो ज़ीरो होगी। और जब n इवन होगा तो इसकी value n C n by two minus one power n by two होगी। This is good question and good application of coefficient method. वो है फ्रेडरिक कार्ल गॉस मेथड। ये मेथड वही है जो एपी का सम, ये मेथड वही है जो एपी का सम कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों ने यूज़ किया था। ठीक है, आ, क्या करते थे हम इसमें, इसमें जो सीरीज़ थी, जो आ, मतलब सीरीज़ होती है उसे उल्टा करके लिख देते हैं। और इसकी खासियत ये होती है कि इसमें जो पहली टर्म होती है, मतलब खासियत ये होती है कि पहली टर्म और लास्ट टर्म को जो ऐड करने पर आता है वही सेकंड एंड सेकंड लास्ट को भी ऐड करने पर आता है। जैसे एक क्वेश्चन के थ्रू मैं इसे समझा रहा हूँ। जैसे ये है find sum of C zero plus three C one plus five C two plus seven C three and so on. Second last term will be 2n minus 1, Cn minus 1 and last term 2n plus 1, Cn. Question ये है कि फाइंड इट्स सम। तो इसका सम वैसे तो तीन मेथड से हम कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं सिर्फ दो मेथड ही इसके बताऊंगा। एक तो फ्रेडरिक कालगोस मेथड एंड दूसरा समेशन मेथड। ठीक है, दोनों मेथड्स मैं आप लोगों को इस सम के लिए बता रहा हूँ। देखो, अगर कोफिशिएंट्स एपी में हो, अगर बाइनोमियल कोफिशिएंट्स बाइनोमियल कोफिशिएंट्स के कोफिशिएंट्स एपी में हो, तो आप क्या करोगे, इस पूरे सीरीज को उल्टा कर लिख दोगे, यानी कि आखिरी टर्म टू एन प्लस वन पहली प्लेस पे लिखोगे। लेकिन ध्यान रखना कि binomial coefficient having same value ही एक साथ आनी चाहिए। जैसे सी ज़ीरो के नीचे सी एन आना चाहिए, सी वन के नीचे सी एन माइनस वन आना चाहिए। जैसे इसे हम लिखेंगे two n plus one C n, C n को मैं सी ज़ीरो लिख सकता हूँ, two n minus one C n minus one उसे मैं सी वन लिख सकता हूँ, और ये चलते रहेंगे। ये जो है ये है थ्री सी वन को मैं एन माइनस वन लिख सकता हूँ, सी ज़ीरो को मैं सी एन लिख सकता हूँ। देखो कितना शानदार मेथड बनता है। अब दोनों को ऐड किया, दोनों को ऐड किया तो ये टू एस एन हमारे पास आया। और यहाँ आप ध्यान दे, दें two n plus one plus one is two n plus two, two n minus one plus three is two n plus two, two n minus three plus five is two n plus two. यानी कि जब हम ऐड करेंगे तो टू एन प्लस टू जो है वो कॉमन रहेगा, बचेगा क्या, C zero C one C two and so on C n minus one C n. अब देखो फायदा, ये जो एक्सप्रेशन है इसकी वैल्यू हमें पता है, this expression is equals to two power n, यानी कि two S n is two n plus one two power n, this implies S n is n plus one two power n. ठीक है, तो देखो ये एक तरीका था, इसी को सॉल्व करने का अपने पास एक और तरीका भी है जिसे हम बोलते हैं समेशन मेथड। इसी को सॉल्व करने का एक और तरीका भी है जिसे हम बोलते हैं समेशन मेथड।
ठीक है, तो method two is summation method, लेकिन समेशन मेथड अधिकतर मतलब समेशन मेथड कई बार दिक्कत दे देते हैं। मुझे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए लगता है कि Frederick Col-, Karlgos method is the best, best method. Summation method में हम क्या करते हैं, एस एन को समेशन के टर्म्स में एक्सप्रेस करते हैं। समेशन की टर्म्स में अगर हम एक्सप्रेस करें तो देखो r is moving from 0 to n, two R plus one C R. आपको दिख रहा होगा कि जो कोएफिशिएंट्स हैं वो एपी में हैं, 1 3 5 की आर एथ टर्म आप फाइंड कर लो, वो टू आर प्लस वन होगी। ठीक है, C zero C one C R, R from zero to N, जब आप आर को एन पुट करोगे तो वही आएगा। अब हम क्या करेंगे, इससे थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे। R from 0 to N two R into N C R, क्योंकि सी आर का मतलब मैं आपको बता चुका हूँ, C R means N C R plus summation R from 0 to N C R. ये वैल्यू हमें पता है, this value is 2 power N. इसे हम थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे, S N equals to summation R from 0 to N two into R into N factorial R factorial N minus R factorial plus 2 power N. अब मुझे बताओ आगे कैसे चलेंगे हम। आगे चलने का तरीका है अपने पास, क्या किया जाए आगे, हम कहेंगे एस एन 2 को रखो आप बाहर, summation r from 0 to n r n factorial upon r into r minus 1 factorial into n minus r factorial plus 2 power n। ये आर आर से कैंसिल हो गया। अब आपको पता है ये सी में तभी बन सकता है जब इन दोनों का सम ऊपर हो, लेकिन इन दोनों का सम तो एन माइनस वन है। तो हमें क्या करना होगा, एन फैक्टोरियल को एक्सपेंड करना होगा, एक एन को बाहर निकालना होगा। यह आया समेशन आर फ्रॉम, क्योंकि 0 से स्टार्ट हो रहा था, ठीक है, ये कैंसिल हो गया, यानी कि अब 1 से स्टार्ट होगा ये, और एन क्योंकि कॉमन निकल गया, बोलो सही है। अब मुझे ये बताओ, what is this? This is, what is this? R from one, R from one to N, R from one to N अगर हम चलेंगे, पहले तो इसे थोड़ा सा और मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा और ये सिंप्लीफाई हो जाए। कैसे? ये लिखा हुआ है n minus one C R minus one plus two power n. अब मुझे बताओ ये किसके बराबर है? What is this? R जब वन होगा तो ये ज़ीरो, are to होगा तो ये वन, और लास्ट में आर जब एन होगा तो ये एन माइनस वन, यानी कि this is C zero plus C one plus C two up to C n minus one, जहां सुपरस्क्रिप्ट एन माइनस वन है, यानी कि एस एन की जो वैल्यू अपने पास आने वाली है वो two n into two power n minus one plus two power n है। अब बताओ क्या आंसर मैच कर रहा है? क्या दोनों से टू पावर एन कॉमन आ रहा है? यस आ रहा है। क्या ये आंसर और वो आंसर सेम है? यस बिल्कुल सेम है। तो दोनों में से कोई भी मेथड आप अप्लाई कर सकते हो and both methods are equally good. Frederick मुझे थोड़ा सा मतलब पर्सनली, क्योंकि सिंपल है कैलकुलेशंस, तो इस वजह से ये मुझे लगता है कि बेटर है। अगर फ्रेडरिक कार्ल गॉस कहीं पर लग रहा है तो it's better to apply this method. Okay, इस पर बेस्ड एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ। Find value of C zero square, three C one square, five C two square and so on to n plus one C n square. अब देखो क्या इसके कोफिशिएंट्स एपी में हैं? यस हैं। तो अगर कोफिशिएंट्स एपी में हों तो ये मैंने बोला है कोफिशिएंट्स अगर एपी में हों तो it is better, it is better, it is better to use Karl Gauss, it is better to use Friedrich Karl Gauss. अब ये हमारे पास सिचुएशन है, ठीक है, ये एस एन। अब आप देखो अब आपको क्या करना है, क्योंकि कोफिशिएंट्स एपी में है तो आखिरी टर्म मैंने सबसे पहले लिखी और सी एन की जगह सी जीरो लिखा, second two n minus one, C n minus one की जगह सी वन स्क्वायर लिखा, थर्ड मैं लिखने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आप सेकंड टर्म लिखें थ्री सी वन स्क्वायर और यहाँ आप फर्स्ट टर्म लिखें।
सही है। अब देखो इन दोनों का सम टू एस एन, इन दोनों का सम यहाँ पर क्या है one, two n plus one plus one, two n plus two, two n minus one plus three, two n plus two. यानी कि ये बात क्लियर हो गई कि हर एक टर्म में हमें टू एन प्लस टू तो दिखेगा ही, साथ में ये c zero square, c one square and so on, c n minus one square and this is c n square. ये हम लोगों ने याद किया है टाइप वन सीरीज, लड़का लड़की कॉन्सेप्ट से इसे प्रूव भी किया था हम लोगों ने। तो ये अपने पास आ गया S n equals to two S n equals to two n plus one, इसकी वैल्यू आपको याद होगी टू एन सी एन, ये दोनों कैंसिल हो गए, यानी कि एस एन की value n plus one two n C n. This is the way. ये अपने पास कॉन्सेप्ट है, मतलब ये अपने पास कॉन्सेप्ट है और इस कॉन्सेप्ट से ये अपने पास आंसर आएगा। सही है। इसी कॉन्सेप्ट का एक और question, if a n, if a n equals to summation r from zero to n one upon N C R, ठीक है, if a n equals to this, a n equals to one upon N C R summation r from zero to n, then, then summation r from zero to n r upon N C R is equal to, options आप लोगों को दे रहे हैं चार options, is equals to, is equals to n minus one a n, n by two a n, n minus one by two a n and a n. तो इन चारों में से कौन सी ऑप्शन होगी अगर ऐसा है? सॉल्यूशन, सॉल्यूशन मैं यहां से स्टार्ट कर रहा हूं। देखो हमें वैल्यू किसकी चाहिए, इसकी। इसे नाम दे दिया मैंने एस एन का, इसे नाम दे दिया एस एन का। Now we have to calculate value of S n in terms of, now we have to calculate value of S n in terms of a n. कैसे? एस एन अगर हम ब्रेक करें इसे, zero upon N C zero, one upon N C one, two upon N C two and so on, n minus 1 upon N C n minus 1 and n upon N C n.
तो ये सिचुएशन है अपने पास। अब देखो ये एस एन की वैल्यू है, यहाँ पर आपको दिख रहा है जो कोफिशिएंट्स हैं यानी जो न्यूमरेटर्स हैं those are in AP. अगर न्यूमरेटर्स एपी में हैं, डिनोमिनेटर्स में बाइनोमियल कोफिशिएंट्स हैं, वो हमें पता है कि जो लास्ट टर्म पे बाइनोमियल कोफिशिएंट है उसकी और पहले टर्म पे जो बाइनोमियल कोफिशिएंट है उसकी दोनों की वैल्यू सेम है। तो एपी में है तो क्यों ना हम इसे उल्टा एक्सप्रेस कर दें। कैसे उल्टा? लास्ट टर्म एन, बस एन सी एन की जगह एन सी जीरो लिखना होगा। Second last term n minus one, n minus one यहां लिखना होगा n C one, n minus two n C two and so on. यहां सेकंड टर्म लिखनी होगी वन अपॉन एन सी वन की जगह ये and zero upon n C zero की जगह एन सी एन। अब दोनों को आप ऐड कर लो, दोनों को ऐड करोगे तो twice of S n equals to, देखो डिनोमिनेटर दोनों के सेम है, इन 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 दोनों के सेम है एंड इन दोनों के सेम है। डिनोमिनेटर दोनों के सेम है तो क्यों ना हम एक काम करें, एन कॉमन ले लेते हैं। क्यों? डिनोमिनेटर सेम है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो n upon n C zero आएगा, इन दोनों को ऐड करेंगे तो one plus n minus one, n upon n C one आएगा, n upon n C two आएगा एंड सो ऑन। ये आ जाएगा n upon n C n minus one और ये n upon n C n. अब क्या चीज कॉमन आ रही है? N, two S n, n common, बीच में जो बचता है क्या वो ए एन है? बीच में जो बच रहा है one upon n C zero, one upon n C one, क्या उसे हम summation r from zero to n one upon n C r लिख दें? यस, लिख सकते हैं। And what is this? This is a n. इसका यह मतलब हुआ this implies two S n is n a n, यानी कि S n is n by two into a n, यानी कि कौन सी ऑप्शन? ये ऑप्शन, ठीक है। सो, कार्ल गॉस के ये तीन चार क्वेश्चंस हम लोगों ने किए, वेरी इंटरेस्टिंग मेथड, और आप अच्छे से इसे सीखें। कब लगना है मैंने आपको बता दिया, जब आपको लगे कि पहली और लास्ट टर्म को जो ऐड करके आ रहा है वही दूसरी एंड सेकंड लास्ट टर्म को भी ऐड करके आ रहा है, तो समझ जाओ we have to apply Friedrich Karl Gauss method. Next type जो सीरीज की है <clears throat> वो मैं आपको क्वेश्चन की हेल्प से बता देता हूँ। नेक्स्ट टाइप, ठीक है, prove that, prove that C zero plus C one into C one plus C two into, sorry थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है शायद, C zero C one C one C two, yes सही है, C two plus C three and last this is not plus product. Basically ये टाइप जो है यहाँ पर प्रोडक्ट होगा, ठीक है। We have to prove that this is equals to C zero C one से लेकर C N minus one, C zero C one से लेकर सी एन माइनस वन, और आपके पास n factorial n plus one whole power n. We have to prove this, ठीक है। अब इसे अगर आप प्रूव करना चाहते हैं तो इसे प्रूव करने का तरीका क्या है? देखो राइट हैंड साइड से ये बात तो बिल्कुल विजिबल है, क्लियर है कि we have to take out common C zero C one C two and so on. ये सारी टर्म्स अपने को कॉमन लेनी होंगी। यहाँ से अगर हम कॉमन लें तो सी ज़ीरो कॉमन बचा क्या आपके पास? ये बचा one plus C one upon C zero, C one common one plus C two upon C one, C two common one plus C three upon C two, C n minus one common one plus C n upon C n minus one. अब हम क्या करेंगे, C zero C one C two ये सारी टर्म्स तो हमारे पास आ गई, लेकिन इन्हें कैसे सिंप्लीफाई करेंगे? ये लिखा हुआ है one plus n factorial one factorial n minus one factorial, ठीक है, n factorial zero factorial and n factorial. मैं कुछ भी कैंसिल नहीं कर रहा हूं ताकि मुझे मेरा जो पैटर्न बनने वाला है वो डिस्टर्ब ना हो। यह आया one plus n factorial two factorial n minus two factorial upon n factorial one factorial n minus one factorial. दो टर्म्स तुम कहो तो तीन टर्म्स लिख देता हूं ताकि पैटर्न साफ साफ नजर आए। One plus n factorial three factorial n minus three factorial upon n factorial two factorial n minus two factorial, ये and so on Up to n terms. अब देखो हमारे पास क्या है, C zero, C one, C two, C n minus one, ये दोनों टर्म्स हुई कैंसिल, ठीक है। जब आप इन दोनों को कैंसिल करोगे तो देखो n zero factorial is one, one factorial is one, n factorial का मतलब होता है n into n minus one. या एक काम करते हैं, एक स्टेप और आगे मैं चलता हूं, one plus n factorial n minus one factorial, यहां क्या आएगा, one plus n minus one factorial n minus two factorial. ऐसा क्यों? क्योंकि ये दोनों कैंसिल हो गए। और एक और चीज है, क्या एक और चीज जो बचेगी वो है टू फैक्टोरियल। इसके बाद वन प्लस ये और ये cancel, two factorial n minus two factorial upon three factorial n minus three factorial and so on. अब आप बताओ C zero, C one, C two, C n minus one, n factorial को हम लिख सकते हैं n into n minus one factorial, n minus one, n minus one कटा, बचा क्या आपके पास, n plus one upon one. इसे जब आप सोल्व करोगे तो ये आ जाएगा, what is this, n minus one upon two, n minus one upon two आपके पास बचेगा, तो ये आ जाएगा two plus n minus one upon two. इसे जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये पूरा गया, ये सिर्फ फैक्टोरियल गया, ये पूरा गया, ये सिर्फ फैक्टोरियल गया। क्यों? क्योंकि n minus two को हम लिखेंगे n minus two into n minus three factorial, वो पूरा कैंसिल। अब देखो ये क्या बच रहा है अपने पास, three plus n minus two upon three and so on. अब क्या आंसर क्या आने वाला है अपने पास, ये n plus one, ये n plus one, ये n plus one, कितनी ब्रैकेट्स थी हमारे पास, n brackets थी, तो n plus one कितनी बार आ रहा है, C zero, C one, C two, C n minus one, कितनी बार n plus one आ रहा है आप ध्यान से देखें, n plus one n times आ रहा है, n plus one power n upon one into two into three up to one into two into three, देखो one into two into three up to n, तो ये आ जाएगा n factorial, and this is what we have to prove.
This is what we have to prove. तो ये है जो अपने को प्रूव करना है। ऑल राइट, हटा दें क्या? ठीक है, गुड क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है वो है prove that two C zero plus two square C one by two plus two cube C two by three plus two power four C three by four, ठीक है, and so on. Last term is 2 power n plus 1 Cn upon n plus 1. Prove that this equals to 3 power n plus 1 minus 1 upon n plus 1. तो ये अपने पास क्वेश्चन है 2 into C naught, 2 square into C one by two, two cube into C two by three, two power four into C three by four and so on. ठीक है, अब इसे क्या तरीका है करने का, <clears throat> सॉल्यूशन देखो। गॉस फैराडे यहाँ नहीं लग सकता क्योंकि जो कोएफिशिएंट्स हैं वो क्या हैं, two upon one, two square upon two, two cube upon three, AP में नहीं है, है एचपी में है। और एचपी में ये मतलब पहली टर्म और लास्ट टर्म को जो ऐड करके आएगा वो दूसरी टर्म और सेकंड लास्ट टर्म को ऐड करके नहीं आने वाला है। तो अगर कार्ल गॉस मेथड ना लगे तो आप इसे समेशन में कन्वर्ट करो, तो ये समेशन से ही होगा। समेशन से होगा तो देखो समेशन ज़ीरो से लेकर एन तक ये जा रहा है, ठीक है, two power r plus one N C r upon r plus one. आप बताओ क्या ये समेशन बिल्कुल सेट बैठ रहा है? ज़ीरो पुट करेंगे ठीक है, वन पुट करेंगे ठीक है, ओके, बिल्कुल सेट बैठ रहा है। फिर मैंने क्या कहा था, फिर मैंने कहा था कि समेशन मेथड में इसके बाद ये बात आप लोगों को बताई गई थी कि आप इसे सिंप्लीफाई कर दो, r factorial n minus r factorial r plus one. अब मुझे बताओ what is value of r plus one into r factorial.
r from zero to n two power r plus one n factorial upon r plus one factorial n minus r factorial. अब मुझे बताओ ये r plus one है, ये n minus are है, ठीक है। आपको क्या चाहिए, आपको आ, c बनाना है, c बनाना है तो इन दोनों का सम कितना है, n plus one, लेकिन ऊपर क्या है, n। ये n plus one है, इन दोनों का सम ऊपर क्या है, n। ये c तभी बन सकता है अगर ऊपर भी n plus one factorial हो। तो इसके लिए मुझे मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना होगा। किससे डिवाइड किया, n plus one से, एंड मल्टीप्लाई किया n plus one से, r plus one factorial n minus r factorial. अब ये क्या आ जाएगा, one upon n plus one summation r from zero to n. ये जो पूरा लिखा हुआ है this is n plus one factorial r plus one factorial n minus r, यानी कि ये लिखा हुआ है n plus one C r plus one two power r plus one. अब देखो इसे जब आप एक्सपेंड करोगे one upon n plus one, इसे जब आप एक्सपेंड करोगे तो what is first term, first term is n plus one C one two, second term n plus one C two two square, ठीक है। Third term, third term is n plus one C three two cube and last term is n plus one C n plus one two power n plus one. तो यार ये तो टू पावर वन से two power n plus one तक कंप्लीट है, but one term is missing. Which term is missing? C zero is missing. यानी कि ये टू पावर एन प्लस वन होता अगर सी जीरो से स्टार्ट होता, मतलब टू पावर एन प्लस वन में एक की कमी है। सॉरी, हम्म, देखो इस एक्सपेंशन को देखें आप, ये लिखा हुआ है x power n, x का मतलब x power n, जिसकी पावर n है वो किसकी पोजीशन पे है, ये बाइनोमियल तो है, कहाँ क्या चीज़ मिसिंग है, ज़ीरो मिसिंग है, ज़ीरो मिसिंग है उसको मैं बैलेंस कर लूँगा, लेकिन ये बाइनोमियल कहाँ से स्टार्ट है, इसे मैं समेशन फॉर्म में लिखता हूँ जरा। Summation r from ओके, समेशन फॉर्म से ही तो इस फॉर्म में आए थे हम, ताकि इजीली दिखे हमें। ये देखो a नहीं है, किसी की पावर सुपरस्क्रिप्ट माइनस सबस्क्रिप्ट नहीं है, लेकिन 2 की पावर वही है जो बेस में पावर है, यानी कि 2 is at the place of b। A नहीं है यानी कि 1, यानी कि ये लिखा हुआ है 1 plus two whole power n plus one, लेकिन एक टर्म मिसिंग है, कौन सी, 0, दैट इज 1। तो अब बताओ क्या वही चीज़ प्रूव हो गई जो हमें चाहिए था, 1 upon n plus one, three power n plus one minus one, which is equals to right hand side, hence proved. Alright.